हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि आप बहुत बहुत अच्छे होंगे। आज है 5 September और 5 September साल 2024 के Haryana Current Affair इस पर्टिकुलर वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। आप सभी को बहुत बहुत नमस्कार। और आज तो शिक्षक दिवस भी है, तो मेरी तरफ से आप सभी बच्चों को I wish you very very happy teachers day, क्योंकि आप भी अध्यापक ही हैं, आप भी बहुत कुछ सिखाते हैं। भगवान आपकी हर जायज़ इच्छा पूरी करे, ठीक है, नाजायज़ तो नहीं, नाजायज़ इच्छा तो पूरी करे। आप जिस मकसद से तैयारी कर रहे हैं वो मकसद आपका पूरा हो। मेरी आपको बहुत बहुत ढेरों दुआएं हैं। जो लक्ष्य आप लेके बैठे हैं उस लक्ष्य के लिए निरंतर आप प्रयास भी करें। ऐसा नहीं है कि केवल दुआओं से काम चले, आपको प्रयास भी, मेहनत भी करनी है। मेहनत लगातार करोगे तो जाके पॉजिटिव एनर्जी भी साथ देगी आपका। तो आओ एक बार फिर से आपको आज टीचर्स डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। चलिए बढ़ते हैं आगे। और अगर आप हाँ मुझसे पढ़ना चाहते हैं haryana GK और ईवीएस और जेबीटी की तैयारी कर रहे हैं तो शिक्षक बैच ले सकते हैं। एक शिक्षक होने के नाते कह सकता हूँ बहुत अच्छा और औसम सा कंटेंट है इस बैच में, आप यकीनन इस बैच का भरोसा कर सकते हैं। हाल ही में सुमित आंतिल ने पेरिस पैरा ओलंपिक में पुरुष भाला फेंक में एफ सिक्सटी फोर स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? तो एफ सिक्सटी फोर कैटेगरी में अभी रिसेंटली इन्होंने मेडल जीता है, कौन सा? Gold medal. पहले तो मैं आपको ये समझा देता हूँ ये एफ सिक्सटी फोर इसका क्या मतलब है। देखो ऐसा होता है कि जो पैरालंपिक खिलाड़ी होते हैं इसका मतलब है कि फिजिक मतलब इनको या तो इनका हाथ नहीं होगा, पैर नहीं होगा, कोई भी ऐसा मेडिकल इशू होगा, मतलब ये अपाहिज होंगे या दिव्यांग होंगे कह सकते हो। अच्छा, ये नंबर क्या इंडिकेट करता है? एफ फील्ड कैटेगरी के अंदर जो ट्रैक एंड फील्ड की कैटेगरीज होती है, ये नंबर जितना कम होगा उतना ही पर्सन ज़्यादा डिसेबल होगा। मान लेते हैं कि एक पर्सन एफ सिक्सटीन वाला है, एक पर्सन एफ सिक्सटी फोर वाला है, तो ये पर्सन ज़्यादा डिसेबल होगा, ये कम डिसेबल होगा। ये नंबर जितना ज़्यादा बढ़ता जाएगा, पैंसठ, छियासठ, सतहत्तर जो भी बढ़ता जाएगा, वो पर्सन उतना ही कम डिसेबल होता जाएगा, और ये नंबर जितना घटता जाएगा उतना ही पर्सन ज़्यादा डिसेबल होता जाएगा। सुमित आंतिल है कहाँ के? ये हैं सोनीपत के हैं, ठीक है ना, सोनीपत, सोनीपत के खेवड़ा के हैं, ये ध्यान रखना आप लोग, खेवड़ा के। एक सीमा पुनिया आंतिल है, उनका भी सवाल पेपर में पूछा था, वो भी खेवड़ा से है। पिछली बार भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था टोक्यो पैरा ओलंपिक में, और पेरिस पैरा ओलंपिक में भी गोल्ड जीता इन्होंने। और सुमित ने अपने सेकंड जो इनका जो थ्रो था वो 70.59 मीटर का था, और ये इनका सबसे बेस्ट थ्रो रहा है, और ये पैरालंपिक का रिकॉर्ड भी है, ध्यान रखना। पिछली बार भी इन्होंने रिकॉर्ड बनाया था, इस बार भी इन्होंने रिकॉर्ड ही बनाया है। 2015 में सड़क हादसे में जो है ना ये अपाहिज हुए थे। द्रोणाचार्य अवार्ड अवार्डी कोच नवल सिंह से जैवलिन थ्रो के गुर सीखे हैं। 2018 में इन्होंने एशियन चैंपियनशिप में भाग लिया था, पांचवीं रैंक प्राप्त की थी। 2019 में वर्ल्ड चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीता था। नेशनल गेम्स में भी सुमित ने स्वर्ण पदक जीत के खुद को साबित किया है।
इसके अलावा भी पेरिस पैरालंपिक में चरखी दादरी के गांव नांदा के नीतीश कुमार ने भी पेरिस पैरालंपिक में पुरुष एकल एल एल थ्री वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है, अभी बैडमिंटन के अंदर जीता है इन्होंने। नीतीश कुमार ने ग्रेट ब्रिटेन के डैनियल बेथेल को हरा के गोल्ड मेडल जीता है। इसके अलावा बहादुरगढ़ के योगेश कथुनिया ने भी पुरुष वर्ग में discus throw F fifty six category में सिल्वर मेडल जीता है। योगेश ने टोक्यो पैरालंपिक में भी सिल्वर ही जीता था। फरीदाबाद के मनीष नरवाल ने पेरिस 2024 पैरालंपिक पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल शूटिंग में सिल्वर मेडल जीत लिया। महेंद्रगढ़ जिला के गांव जो कालबा है, यहाँ के रहने वाले मोना अग्रवाल, इन्होंने भी 10 मीटर एयर पिस्टल में सिंगल इवेंट में कांस्य पदक जीत लिया। तो haryana gk के बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाले, जो आपको याद रहने चाहिए। अब आपको पता है हरियाणा में आचार संहिता लगी हुई है, इस करके ना ये बीच में डेज करंट अफेयर के मिस हो जाते हैं, तो आप इस बात को समझना, वैल्यूबल न्यूज़ होती है तो ही मैं आपके आगे पब्लिश करता हूँ। आलतू फालतू आपको पता है कि कभी ना तो बताई गई कोई बात ऐसी और ना ही कभी ऐसा कोई आपके आगे कंटेंट पेश किया है इस चैनल ने। हाँ, कुछ क्वेश्चन जो होते हैं वैलिड तो उनको मैं पब्लिश कर देता हूँ आपके आगे। कुछ रिवीजन है आपके लिए आज, जैसे हरियाणा सरकार ने सशस्त्र बल और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों के युद्ध सशस्त्र पुलिस बलों के युद्ध शहीदों के परिवार के अनुकंपा नियुक्ति 2023 नीति का नाम जो है ना अब वो क्या कर दिया है, तो इस नीति का नाम जो है ना वो कर दिया गया है फिलहाल के लिए वीर शहीद सम्मान योजना। हरिया इसका मतलब है कि सशस्त्र पुलिस बल या किसी भी आर्मी ऑफिसर के पीछे जो जॉब दी जाती है ना उसके बल आ, उसके बाद में, तो वो वीर शहीद सम्मान योजना कर दिया उसका नाम। अब 13 जुलाई 2024 को कौन से राज्य राज्य में इस बार वन महोत्सव कौन सा मनाया था? 75वां। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इट में भी ये सवाल तुमसे पूछा जा सकता है। एक बात और भी याद रखना है कि 15 जुलाई को 15 जुलाई को हर साल हम लोग जो है ना वो तरु दिवस मनाते हैं हरियाणा में, तरु, ठीक है ना। और हरियाणा में, पूरे हरियाणा में टोटल पेड़ कितने हैं? 4.1 करोड़ हरियाणा में पेड़ है। सबसे ज़्यादा हरियाणा में पेड़ कहाँ पे है? तो सबसे ज़्यादा पेड़ हरियाणा में यमुना नगर के अंदर है, ध्यान रखना। सबसे ज़्यादा हरियाणा में यमुना नगर में है, ठीक है। पर परसेंटेज वाइज ज़्यादा अगर पूछ लिया जाए कहाँ पे है तो आपको कहना है पंचकुला के अंदर है। पंचकुला में 47 परसेंटेज के अराउंड है नए आंकड़ों के अनुसार। और सबसे कम परसेंटेज में नए आंकड़ों के अनुसार करनाल के अंदर जो है ना सबसे कम पेड़ है, केवल 1.8 परसेंटेज सबसे कम पेड़ है हरियाणा में नए आंकड़ों के अनुसार, ठीक है। हरियाणा में भी, पूरे हरियाणा में भी जो आ, कवर है ना वो भी नियर अबाउट 6.7 परसेंटेज के आसपास है, होना चाहिए 20 परसेंटेज। पूरे भारत में सबसे कम पेड़ परसेंटेज हरियाणा राज्य में ही है।
हरियाणा के किस संस्थान को जुलाई 2024 में गोल्ड कैटेगरी के स्कोच अवार्ड मिला था? तो ये शिक्षा बोर्ड को मिला था। हरियाणा में अब सरपंच बिना ई टेंडर के कितने रुपए तक का काम करा सकेंगे? 21 लाख रुपए तक का। हरियाणा में छात्रों की बस पास सुविधा 60 किलोमीटर से बढ़ा के कितनी कर दी? 150 किलोमीटर कर दी है ये। पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बने हैं? शील नागू बने हैं ये। हरियाणा के मुख्य निर्वाचन अधिकारी कौन बने हैं? तो पंकज अग्रवाल बने हैं मुख्य निर्वाचन अधिकारी। हरियाणा के किस शहर में एशिया की पहली स्वास्थ्य अनुसंधान से संबंधित प्री क्लिनिकल नेटवर्क सुविधा का उद्घाटन किया गया है? फरीदाबाद के अंदर। चलो सर, आज के सेशन के इतने ही क्वेश्चन थे। मैं आप लोगों को एक सवाल आज पूछ रहा हूं कि हरियाणा के एकमात्र सीएम का नाम बताइए मुझे आप लोग, जो कि गवर्नर भी रहे हैं किसी राज्य के, गवर्नर भी रहे, सीएम भी रहे हरियाणा में और गवर्नर भी रहे। कब कब रहे, किस किस राज्य में रहे, बताना आप लोग। Thank you so much, stay happy, stay healthy और एक बार फिर से अध्यापक दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। राधे रानी कृपा रखे आप सभी पे और आप हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें, आपका स्वास्थ्य हमेशा ठीक रहे, ये मेरी दुआएं हैं।